Hello friends, तो आज हम लेकर आए हैं बहुत ही क्रिस्पी कुरकुरा चटपटा नाश्ते की रेसिपी, जिसे हम बहुत ही कम समय में और बहुत ही simple तरीके से बनाकर तैयार करेंगे और ये नाश्ता सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो देर किस बात की, चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पर हम चार ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं। वाइट वाली ब्रेड है, आप वाइट वाली ब्रेड की जगह पर ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं, जो ब्रेड आपके पास है वो आप ले सकते हैं। और अब हम इस ब्रेड को अभी साइड में रख देते हैं और अब हम यहाँ पर ले लेंगे पानी। तो पानी आप किसी भी बड़े बर्तन में लीजिएगा और यहाँ पर हम दो ब्रेड को एक साथ इस तरह से पानी में डिप करेंगे और इसे निकाल लेंगे, तुरंत ही निकाल लेना है। और इसे हम इस तरह से दोनों हाथों से दबाते हुए इसका सारा पानी निचोड़ लेंगे। तो ये देखिए इसका पानी निकाल लिए हैं और एक बॉल की तरह बनकर तैयार हो गया है। और इसी तरह से बाकी ब्रेड को भी हम पानी में इस तरह से डिप करेंगे और इसका पानी इस तरह से हाथों में रखकर निचोड़ लेंगे। इसे ज़्यादा देर तक पानी में नहीं रखना है, तुरंत ही डालना है और इसे निकाल लेना है। और ये देखिए हम सारे ब्रेड को पानी में डिप करके इसका पानी निचोड़ कर एक प्लेट में रख लिए हैं और इसे अभी हम साइड में रख देते हैं। और यहाँ पर जो ये पानी है इसको हम फेंक देंगे। और यहाँ पर हम ले लिए हैं एक बड़े साइज के उबला हुआ आलू। आलू को ठंडा होने के बाद इसका छिलका हम निकाल लिए हैं। अगर आप छोटे साइज के आलू ले रहे हैं तो दो लीजिएगा। और अब हम इस आलू को एक ग्रेटर के मदद से ग्रेट कर लेंगे। आप चाहे तो इसे हाथों से भी मैश कर सकते हैं, लेकिन आलू के बड़ा टुकड़ा नहीं होना चाहिए। तो ये देखिए आलू को हम ग्रेट कर लिए हैं और साथ में ही हम ले लिए यहाँ पर एक बारीक कटा हुआ प्याज, तो इसे भी हम ऐड कर देंगे। और एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ हम शिमला मिर्च डालेंगे और एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ गाजर ऐड कर देंगे। साथ में ही हम ले लिए हैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ फ्रेश धनिया पत्ता, इसे भी ऐड कर देंगे। और एक इंच अदरक हम इसमें ऐड कर देंगे कद्दूकस किया हुआ, आप इसे कूट कर भी ले सकते हैं। और दो बारीक कटा हुआ इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च और साथ में ही हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई छोटा चम्मच ब्लैक पेपर और एक छोटा चम्मच इसमें हम डाल देंगे चिली फ्लेक्स यानी कि कूटा हुआ लाल मिर्च। आधा छोटा चम्मच इसमें हम ऐड कर देंगे गरम मसाला और अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच चाट मसाला। और नाश्ता को क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे एक चौथाई कप चावल का आटा। चावल के आटा के जगह पर आप यहाँ पे कॉर्न फ्लोर भी ले सकते हैं। और साथ में ही हम इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऐड कीजिएगा। और अब हम यहाँ पर ले लिए हैं ब्रेड। तो जो अभी हम चार ब्रेड को पानी में भिगोकर उसका पानी निचोड़ कर रखे थे उसे हम इसमें डाल देंगे। तो इस ब्रेड से इसमें बहुत ही अच्छा बाइंडिंग आता है। अगर इस तरह से पानी में भिगोकर ब्रेड को आप नहीं डालना चाहते हैं तो ब्रेड को आप मिक्सर जार में डालकर पीस कर यानी कि उसका ब्रेड क्रम्स बनाकर भी डाल सकते हैं, तो इससे भी बाइंडिंग बहुत अच्छा आएगा। और अब हम इन सबको इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसी तरह से मिलाते हुए इसे हम डो फॉर्म में ले आएँगे। सब्ज़ी इसमें अगर आपको कोई पसंद नहीं है तो इसे आप स्किप कर सकते हैं और अपने पसंद के सब्ज़ी इसमें आप ऐड कर सकते हैं। तो अब हम हाथों को अच्छे से धुल लिए हैं और हाथों में ऑयल लगा लिए हैं ताकि मिक्सर हाथों में चिपकेगा नहीं। और अब हम इसमें से थोड़ा सा मिक्सर हाथों में लेंगे और घुमाते हुए इसको हम हल्का सा दबा देंगे और इसके बाद इसको हम उंगली के हेल्प से इस तरह से चारों साइड से दबाते हुए इसको हम स्क्वायर शेप दे देंगे। तो यहाँ पर हम स्क्वायर शेप में बनाए हैं, आप अपने पसंद के कोई सा भी शेप दे सकते हैं। आप चाहे तो इसे टिक्की के भी शेप दे सकते हैं या कटलेट का भी शेप दे सकते हैं। और इसी तरह से हम बाकी भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, रोज़ मेरे चैनल पर इसी तरह से नई नई वीडियो अपलोड होती है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और साथ में घंटी को भी दबा दीजिएगा ताकि वीडियो अपलोड होते ही इसका मैसेज आपको मिल जाएगा। और इसी तरह से हम सभी को बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो अब इसको हम लेकर आ गए हैं गैस के तरफ। तो यहाँ गैस पर हम एक पैन में तेल गरम होने के लिए पहले से रख दिए थे। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो गैस के फ्लेम हम मीडियम कर दिए हैं और जो हम नाश्ता बनाए हैं उसे हम एक एक करके सावधानी से इस पैन में डाल लेंगे। जितना एक बार में इस तेल में आ सकता है उतना डाल लेना है और डालते ही इसे नहीं पलटेंगे। डालने के थोड़ी देर बाद इसे हम एक एक करके पलट लेंगे और पलट कर इसको हम दूसरे साइड भी पकने देंगे। और एक बात के ध्यान रखना है, गैस के फ्लेम हाई या लो नहीं रखना है, गैस की फ्लेम मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम पर ही इसे पकाना है। तो इसी तरह से इसे अलटते पलटते हुए मीडियम फ्लेम पर हम गोल्डन कलर आने तक पका लेंगे, यानी क्रिस्पी होने तक। तो ये देखिए, इसमें बहुत ही प्यारा सा गोल्डन कलर आ गया है, यानी क्रिस्पी हो गया है। तो अब इसको हम निकाल कर एक स्टेनर में रख लेंगे और इसी तरह से हम बाकी भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए, हमारा बहुत ही क्रिस्पी कुरकुरा चटपटा नाश्ता बनकर तैयार है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।